साथियों, एक और भी महत्व की बात है कि हमें हमेशा अपने से ऊपर जो लोग हैं वो और अपने हम जिनसे काम लेते हैं वो, इनसे हायरार्की और प्रोटोकॉल की दुनिया से कभी बाहर निकल करके देखना चाहिए। हमें कल्पना तक नहीं होती है कि उन लोगों में ऐसा कैसा सामर्थ्य होता है। और जब आप अपने साथियों की शक्ति को पहचानते हैं तो आपको एक अद्भुत परिणाम मिलता है। कभी आप अपने दफ्तर में एक बार एक काम कीजिए, छोटा सा मैं आपको एक गेम बताता हूं, वो करिए। मान लीजिए आपके यहाँ विभाग में 20 साथियों के साथ हम काम कर रहे हैं, तो उसमें एक डायरी रखिए एक दिन, और बीसों को बारी बारी से कहिए, या तो एक बैलेट बॉक्स जैसा रखिए कि वो उन 20 लोगों का पूरा नाम, वो मूल कहाँ के रहने वाले हैं, यहाँ क्या काम देखते हैं, और उनके अंदर वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी क्या है, गुण क्या है, पूछना नहीं है उसको, आपने जो ऑब्जर्व किया है और वो लिख करके उस बक्से में डालिए। और कभी आप बीसों लोगों के वो कागज बाद में पढ़िए, आपको हैरानी हो जाएगी कि या तो आपको उसके गुणों का पता ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आप कहेंगे उसके हैंडराइटिंग अच्छे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कहेंगे वो समय पे आता है, ज़्यादा से ज़्यादा कहते हैं वो पोलाइट है, लेकिन उसके भीतर वो कौन से गुण है उसकी तरफ आपकी नज़र ही नहीं गई होगी। एक बार ट्राई कीजिए कि सचमुच में आपके अगल-बगल में जो लोग हैं उनके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गुण क्या है, जरा देखे तो सही, आपको एक अकल्प्य अनुभव होगा, कल्पना बाहर का अनुभव होगा। और मैं साथियों सालों से मेरा ह्यूमन रिसोर्स के ही पर काम करने का मेरा नौबत आई है, मुझे मुझे कभी मशीन से काम करने का नौबत नहीं आई है, मानव से आई है। तो मैं भली भांति इन बातों को समझ सकता हूं, लेकिन ये अवसर कैपेसिटी बिल्डिंग की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण अवसर है।